नमस्कार, PRAKASH SIR HINDI YouTube channel पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं बजट 2024 पर, जो कि आज घोषित हुआ है। भजनलाल सरकार का पहला अंतरिम बजट है, जो कि लोकसभा के चुनाव से पहले का बजट है। लोकसभा के चुनाव मई जून में प्रस्तावित है और उससे पहले भजनलाल सरकार ने यहाँ पर अंतरिम बजट पेश किया है। डिप्टी सीएम और वित्त मंत्री diyakumari के द्वारा ये बजट पेश किया गया है। किसानों, महिलाओं, युवाओं और कॉलेज के स्टूडेंट से संबंधित 25 बड़ी घोषणाएँ इस बजट में की गई हैं। वे कौन-कौन सी घोषणाएँ हैं जो कि इन सभी से संबंधित की गई हैं, उन सभी बिंदुओं पर इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। यदि आप राजस्थान से बिलोंग करते हैं तो अवश्य ही ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है। तो बजट 2024 जो कि पेश किया गया है diyakumari के द्वारा, इसके माध्यम से घोषणा की गई है कि जो पेंशन है वो बढ़ाकर के ग्यारह सौ पचास रुपये कर दी गई है, जो कि पहले हजार रुपये मिला करती थी। पाँच साल के लिए फ्री राशन राजस्थान के निवासियों के लिए कर दी गई है। फ्री गैस कनेक्शन से संबंधित भी यहाँ पर उन्होंने पेश किया है और कहा है कि फ्री गैस कनेक्शन राजस्थान के निवासियों को दिए जाएँगे। 300 यूनिट फ्री बिजली राजस्थान के निवासियों को दी जाएँगी। सत्तर हजार भर्तियों की यहाँ पर ऐलान इस बजट में diyakumari ने किया है कि आने वाले महीनों में अर्थात 2024 के जो महीने बचे हुए हैं उनमें युवाओं के लिए सत्तर हजार भर्तियां की जाएँगी, जो विभिन्न विभागों में होंगी। ये युवाओं के लिए बहुत ही अच्छा सुनहरा अवसर होगा। PRAKASH SIR HINDI YouTube channel पर आप नए हैं तो you PRAKASH SIR HINDI YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक अवश्य कर लें, क्योंकि इसी प्रकार की वीडियोज में लेकर के जानकारी मैं लेकर के आता रहता हूं। और इसी बजट में पेट्रोल डीजल सस्ते होने के संकेत भी यहाँ पर सरकार ने दिए हैं। और जैसे ही बजट पेश किया गया है, इस बजट के पेश होते ही राजस्थान में आज से ही 10 नियमों में अब बदलाव आने वाला है। कौन-कौन से ऐसे नियम हैं जिनमें अब बदलाव आने वाला है, उनके बारे में भी आप इस वीडियो में चर्चा करेंगे। और महिलाओं को पचास हजार रुपए दिए जाने की घोषणा बस इस बजट में diyakumari ने की है, क्योंकि diyakumari स्वयं महिला हैं और महिलाओं के लिए भी बड़ी-बड़ी घोषणाएँ इस बजट में इन्होंने की है। तो भजनलाल सरकार के द्वारा जो ये पहला बजट अंतरिम बजट पेश किया गया, उसके बारे में हम पूरी जानकारी यहाँ पर लेने वाले हैं। राजकुमारी diyakumari का ये पहला बजट था जो कि अंतरिम बजट है। इन्होंने क्या कुछ घोषणा इसमें की है, उन सभी बिंदुओं से संबंधित हम यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। किसानों को लेकर के क्या घोषणा इसमें की गई है, उन सभी बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे। इसलिए आप वीडियो को टेलीग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक के माध्यम से अन्य लोगों तक भी आप सेंड कर दीजिए, ताकि इस अंतरिम बजट में जो घोषणाएँ की गई हैं उन सभी की जानकारी सभी लोगों को हो सके। अब बिना कुछ देरी किए हम इस बजट के बारे में जो मुख्य बिंदु हैं उनके बारे में चर्चा कर लेते हैं। diyakumari ने पेश किया राजस्थान का अंतरिम बजट और जनता के लिए खोला खजाना। क्या कुछ खजाना इस बजट के माध्यम से खोला है, उसके बारे में हम पूरी जानकारी इस वीडियो में लेने वाले हैं। राजस्थान की उप मुख्यमंत्री और वित्त मंत्री diyakumari ने आज विधानसभा में अंतरिम बजट पेश किया है। वित्त मंत्री diyakumari ने किसानों, युवाओं, गरीब परिवारों को ध्यान में रखकर के कई अहम ऐलान किए हैं। महिलाओं से संबंधित, कॉलेज के स्टूडेंट से संबंधित भी यहाँ पर बहुत अच्छे ऐलान इस बजट में diyakumari के द्वारा किए गए हैं। diyakumari ने ऐलान किया है कि जिन इलाकों में अस्पताल, स्कूल नहीं है या उनको क्रमोन्नत करने की आवश्यकता है, तो ऐसे इलाकों के लिए इस बजट में diyakumari ने एक हजार करोड़ रुपए का प्रावधान किया है। तो स्कूलों और कॉलेजों से संबंधित, अस्पतालों से संबंधित यहाँ पर एक हजार करोड़ का प्रावधान इस अंतरिम बजट में diyakumari ने किया है, जो कि बहुत ही अच्छा फैसला है। diyakumari ने पूर्ववर्ती सरकार पर भ्रष्टाचार और कुप्रबंधन का आरोप लगाते हुए कहा है कि पूर्ववर्ती सरकार ने यानी गहलोत सरकार ने प्रदेश का जो कर्ज भार है उसको दोगुना कर दिया है, बढ़ा दिया है। वर्ष के अंत तक 2024 दिसंबर के अंत तक कर्ज भार बढ़ करके पांच लाख उन्यासी हजार सात सौ इक्यासी करोड़ हो जाएगा। इस हिसाब से प्रति व्यक्ति जो कर्ज है वो दिसंबर 2024 के अंत तक सत्तर हजार आठ सौ रुपए हो जाएगा। तो diyakumari ने कहा है कि गहलोत सरकार ने राजस्थान में भ्रष्टाचार फैलाया है और कुप्रबंधन किया था, इस कारण से राजस्थान के निवासियों पर कर्जा बढ़ गया है। वर्ष 2017-18 में जो प्रति व्यक्ति कर्जा राजस्थान में छत्तीस हजार आठ सौ रुपये था, वो दिसंबर 2024 के अंत तक सत्तर हजार आठ सौ रुपये हो जाएगा, ऐसी घोषणा diyakumari ने की है। तो diyakumari ने कहा है कि गहलोत सरकार के कुप्रबंधन के कारण राजस्थान के निवासियों पर 2017-18 में एक व्यक्ति पर कर्जा था छत्तीस हजार आठ सौ अस्सी, लेकिन अब राजस्थान के हर निवासी पर सत्रह हजार आठ सौ रुपये का कर्ज है, ऐसी बात उन्होंने कही है। उन्होंने कहा है कि ये सब पूर्ववर्ती सरकार की वजह से हुआ है। तो राजस्थान के हर निवासी के ऊपर वर्तमान समय में यदि देखा जाए तो सत्रह हजार का कर्ज हर व्यक्ति के ऊपर यहाँ पर है। वित्त मंत्री ने कई बड़े ऐलान किए हैं। अंतरिम बजट में आगामी वर्ष में सरकार के अधीन लगभग सत्रह हजार पदों पर भर्ती किए जाने की घोषणा युवाओं के लिए की है। बुजुर्गों को रोडवेज किराए में पचास प्रतिशत की छूट दी गई है। इस अंतरिम बजट में diyakumari ने बुजुर्गों के लिए रोडवेज के भाड़े में पचास प्रतिशत की छूट दी है। यदि रोडवेज से यदि कोई भी बुजुर्ग यात्रा करता है तो पचास प्रतिशत भाड़े में उनको छूट दी जाएगी। बेटी होने पर एक लाख रुपए का सेविंग बॉन्ड भी दिए जाने की घोषणा इस अंतरिम बजट में diyakumari ने की है। PRAKASH SIR HINDI YouTube channel पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक अवश्य कर लें। राजस्थान की उप मुख्यमंत्री diyakumari ने विधानसभा में अंतरिम बजट में युवाओं के लिए सत्तर हजार नई भर्तियों की घोषणा की है, जो कि युवाओं के लिए बहुत ही अच्छी घोषणा है। बुजुर्ग और महिलाओं के पेंशन में एक सौ पचास रुपए का इजाफा इस बजट के माध्यम से किया गया है। पहले हजार रुपए मिला करते थे, लेकिन अब ग्यारह सौ पचास रुपए मिलेंगे। जिनको पंद्रह सौ रुपए मिलते थे अब उनको सोलह सौ पचास रुपए हर महीने मिलने वाले हैं।
अंतरिम बजट में वित्त मंत्री ने कहा कि किसानों के लिए गोपाल क्रेडिट कार्ड स्कीम भी शुरू होगी और उससे पाँच लाख गोपालकों को कर्ज दिया जाएगा, जो कि बहुत ही कम ब्याज पर वसूला जाएगा। तो इस अंतरिम बजट में वित्त मंत्री diyakumari ने कहा है कि किसानों के लिए हम गोपाल क्रेडिट कार्ड योजना लेकर के आ रहे हैं, जिसके माध्यम से राजस्थान के पाँच लाख गोपाल को यानी किसानों को बहुत ही कम ब्याज पर कर्जा दिया जाएगा। गोपाल क्रेडिट कार्ड योजना जैसे ही शुरू की जाएगी वैसे ही PRAKASH SIR HINDI YouTube channel पर आपको इसकी जानकारी मिल जाएगी। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक अवश्य कर लें, क्योंकि बिना सब्सक्राइब किए हुए आपके पास किसी प्रकार से कोई नोटिफिकेशन प्राप्त नहीं होगा। मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन कैंपेन के तहत बीस हजार गाँव में पाँच लाख जन संचयन संरचनाएँ तैयार करने समेत कई घोषणाएँ भी इस बजट में की गई हैं। तो मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन अभियान राजस्थान में चलाया जाएगा और बीस हजार गाँवों में पाँच लाख जल संचयन संरचनाएँ तैयार की जाएँगी ताकि राजस्थान के निवासियों को पानी से संबंधित कोई समस्या न आए। वित्त मंत्री diyakumari ने आगामी एक साल में सत्रह हजार पदों पर भर्ती करने का ऐलान किया है। जयपुर मेट्रो के विस्तार की घोषणा भी यहाँ पर इस बजट में diyakumari ने की है कि जयपुर में जो मेट्रो है उसका विस्तार और किया जाएगा। अरावली हिल क्षेत्र के तीस हजार हेक्टेयर में वृहद वृक्षारोपण की घोषणा के साथ जयपुर के निकट एक हाईटेक सिटी बनाने की ऐलान भी यहाँ पर diyakumari ने किया है। अरावली हिल्स क्षेत्र में तीस हजार हेक्टेयर क्षेत्र में बहुत ही बड़े पैमाने पर वृक्षारोपण किया जाएगा और जयपुर के पास में एक हाईटेक सिटी बनाए जाने की घोषणा भी इस अंतरिम बजट में diyakumari ने की है। अंतरिम बजट में विधानसभा क्षेत्रों में स्कूलों, कॉलेजों और अस्पतालों की स्थापना और उनके उन्नयन या उन्नति के लिए एक हजार करोड़ रुपए का आवंटन इस बजट में किया गया है। स्कूलों, कॉलेजों, अस्पतालों के लिए एक हजार रुपए का प्रावधान इस अंतरिम बजट में diyakumari ने किया है। तीन सौ यूनिट मुफ्त बिजली के साथ सामाजिक सुरक्षा को एक हजार रुपए से बढ़ाकर के ग्यारह सौ पचास रुपए करने का ऐलान किया है। तो राजस्थान के निवासियों को हर महीने तीन सौ यूनिट बिजली फ्री में मिलेगी और एक हजार रुपए की जो पेंशन बुजुर्गों को मिलती थी अब उनको ग्यारह सौ पचास रुपए मिलेंगे। पीएम किसान सम्मान निधि योजना में अब छह हजार के स्थान पर आठ हजार रुपए की राशि प्रदान की जाएगी। प्रधानमंत्री सम्मान, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के माध्यम से पहले छह हजार रुपए मिलते थे, लेकिन अब यहाँ पर आठ हजार रुपए मिलना शुरू हो जाएँगे, जो राजस्थान के किसानों के लिए बहुत एक अच्छी खुशखबर है। गर्भवती महिलाओं को मिलने वाली पांच हजार की राशि को बढ़ा करके अब पैंसठ सौ रुपए कर दिया गया है। तो गर्भवती महिलाओं को पहले पांच हजार रुपए दिए जाते थे, लेकिन अब छह हजार पांच सौ रुपए दिए जाएँगे। राजकीय महाविद्यालयों में पढ़ने वाले विद्यार्थियों को हजार रुपए यहाँ पर दिए जाएँगे। तो राजस्थान में जो भी सरकारी कॉलेज हैं उनमें पढ़ने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनको हजार रुपए यहाँ पर दिए जाने का प्रावधान इस बजट में किया गया है। ईआरसीपी के तहत तेरह जिलों के बजाय अब इक्कीस जिलों में पानी की सप्लाई होगी। ईआरसीपी जो कि एक बहुत ही बड़ी जल परियोजना है, इसके माध्यम से पहले तेरह जिलों में पानी पहुंचाए जाने की संभावना थी, लेकिन अब इसमें और रुपयों का प्रावधान करके इसका बजट बढ़ा करके इसके पानी को भी 21 जिलों के अंदर पहुंचाया जाएगा। और यदि ये ईआरसीपी राजस्थान सरकार के द्वारा शुरू कर दी जाती है तो अवश्य राजस्थान के अंदर जो जल संकट है वो किसी भी प्रकार से रहने वाला नहीं है, अर्थात बिल्कुल पूरी तरह से ये जल संकट खत्म हो जाएगा। बीस हजार गाँव में पानी को लेकर के होगा काम। बजट में दूसरी बड़ी घोषणा, चार वर्षों में बीस हजार गाँव में पाँच लाख जल संचयन संरचनाएँ तैयार होंगी और मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन जो अभियान है उसको और तेज गति दी जाएगी। और इस मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन अभियान के लिए ग्यारह हजार दो सौ करोड़ रुपए का प्रावधान इस अंतरिम बजट में किया है। कुमारी ने कहा है कि पूर्व सरकार ने कई विधानसभा क्षेत्रों के साथ अनदेखी की थी। तो यहाँ पर इस अंतरिम बजट में diyakumari ने कहा है कि राजस्थान के अंदर बीस हजार गांवों में पानी को लेकर के बहुत ही बड़े पैमाने पर अब काम शुरू होने वाला है और बीस हजार गांवों में पांच लाख जल संचयन संरचनाएँ बनेंगी, जिसके लिए ग्यारह हजार दो सौ करोड़ रुपए का प्रावधान राजस्थान में किया गया है ताकि राजस्थान में पानी का संकट दूर हो सके। लखपति दीदी योजना के तहत राजस्थान की महिलाओं की आय को बढ़ाया जाएगा। लखपति दीदी योजना के माध्यम से राजस्थान की महिलाओं की आय बढ़ाई जाएगी ताकि वो आत्मनिर्भर हो सके और अपना भरण पोषण कर सके। लखपति दीदी योजना के अंदर फॉर्म भरे जा रहे हैं, किस प्रकार से फॉर्म भर सकते हैं इससे संबंधित पूरी जानकारी आपको PRAKASH SIR HINDI YouTube channel पर वीडियो उपलब्ध है, उसको देखें और देख करके लखपति दीदी योजना का आप लाभ लें। इसके माध्यम से राजस्थान की महिलाओं को लखपति बनाया जा रहा है। बजट के दौरान बताया गया कि लाडो प्रोत्साहन योजना के तहत पांच लाख परिवारों की आय को एक लाख रुपए से ज्यादा बढ़ाया जाएगा। लाडो प्रोत्साहन योजना के तहत गरीब परिवार में बेटी पैदा होने पर एक लाख रुपए का सेविंग बॉन्ड भी उस लड़की के लिए उस परिवार को दिया जाएगा। तो राजस्थान में लाडो प्रोत्साहन योजना संचालित की जा रही है। इससे संबंधित यदि आपको पूरी जानकारी चाहिए और लाडो प्रोत्साहन योजना का यदि आप फायदा लेना चाहते हैं, इसका भी फॉर्म भरे जा रहे हैं, तो यदि आपको पूरी जानकारी चाहिए तो PRAKASH SIR HINDI YouTube channel पर वीडियो बहुत ही जल्द उपलब्ध होने वाला है। उस वीडियो को आप देखकर इस योजना का पूरा लाभ ले सकते हैं। इसके लिए आप PRAKASH SIR HINDI YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक अवश्य कर लें। तो यहाँ पर लाडो प्रोत्साहन योजना के माध्यम से राजस्थान के पांच लाख परिवारों को एक एक लाख रुपए यहाँ पर दिया जाएगा और उन परिवारों में यदि बेटी का जन्म होता है तो उस बेटी के लिए एक लाख रुपए का सेविंग बॉन्ड भी दिया जाएगा। वीडियो को टेलीग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक के माध्यम से अन्य लोगों तक भी आप सेंड कर दीजिए। किसानों को आसानी से मिलेगा कर्ज। तो किसानों से संबंधित भी बहुत अच्छी यहाँ पर स्कीम निकाली गई है। बजट में किसानों के लिए घोषणा की गई है कि इसके तहत दो हजार करोड़ रुपए का कृषि क्षेत्र के लिए राजस्थान एग्रीकल्चर कोष बनेगा। किसानों को मुफ्त में यानी फ्री में बिजली, किसानों को मुफ्त में फ्री में बीज किट दिए जाएँगे। किसान क्रेडिट कार्ड की तर्ज पर राजस्थान में अब गोपाल क्रेडिट कार्ड भी बनना शुरू होंगे। पहले फेज में पांच लाख गोपालक परिवारों को कर्ज दिया जाएगा और हर गोपालक को एक लाख रुपए तक कर्ज इस योजना के माध्यम से दिया जाएगा। तो राजस्थान के अंदर कृषि से संबंधित राजस्थान एग्रीकल्चर कोष राजस्थान सरकार बनाएगी, जिसमें 2000 करोड़ रुपए का प्रावधान इस अंतरिम बजट में सरकार के द्वारा किया गया है। और इस बजट में यह भी कहा गया कि किसानों को फ्री में बीज के किट भी दिए जाएँगे और किसान क्रेडिट कार्ड के आधार पर ही राजस्थान के किसानों के लिए एक नई योजना सरकार लेकर के आ रही है, जिसका नाम है गोपाल क्रेडिट कार्ड। और गोपाल क्रेडिट कार्ड योजना के माध्यम से राजस्थान के किसानों को एक लाख रुपए तक का बहुत ही कम ब्याज पर यहाँ पर लोन दिया जाएगा। पहले फ़ेज़ में पाँच लाख किसानों को ये लोन एक एक लाख रुपए का दिया जाएगा, जिस पर बहुत ही कम ब्याज लगेगा। तो गोपाल क्रेडिट कार्ड योजना कब शुरू की जाएगी? जैसे ही योजना को शुरू किया जाएगा, वैसे ही आपको PRAKASH SIR HINDI YouTube channel पर इसकी पूरी जानकारी दे दी जाएगी। इसके लिए आप PRAKASH SIR HINDI YouTube channel को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक अवश्य कर लें, क्योंकि बिना सब्सक्राइब आपको आपके पास नोटिफिकेशन प्राप्त नहीं होगा। तो राजस्थान के अंदर जो बजट पेश किया गया है, उससे संबंधित या महत्वपूर्ण बिंदु यहाँ पर जान रहे हैं। बीस हजार युवाओं को गाइड हॉस्पिटलिटी की ट्रेनिंग राजस्थान में दी जाएगी। अल्प आयु वर्ग और सीमांत किसानों के जो बच्चे हैं उनको फ्री में एजुकेशन दी जाएगी, शिक्षा दी जाएगी, ऐसी घोषणा diyakumari ने की है। पहले से आठवीं की सभी छात्र, पहले से आठवीं तक के सभी छात्र और कक्षा नौ से बारहवीं तक की सभी छात्राओं को एक हजार रुपए मिलेंगे। इस प्रकार से राजस्थान के सत्तर लाख स्टूडेंट्स को यहाँ पर फायदा होने वाला है। तो राजस्थान के अंदर जितने भी स्टूडेंट्स हैं कक्षा पहली से लेकर के आठवीं तक, उन छात्र और छात्राओं को यहाँ पर हजार रुपये मिलेंगे और कक्षा नौ से बारहवीं तक पढ़ने वाली जो छात्राएँ हैं उनको एक हजार रुपये यहाँ पर दिए जाएँगे। इस प्रकार से राजस्थान में सत्तर लाख स्टूडेंट्स को फायदा होने वाला है। राजस्थान में पाँच लाख किसानों को मुफ्त बिजली दिए जाने का ऐलान इस अंतरिम बजट में diyakumari ने किया है। वित्त मंत्री ने कहा कि सोलर पैनल के जरिए राजस्थान में पाँच लाख परिवारों को मुफ्त बिजली दी जाएगी और वित्त मंत्री ने कहा है कि प्रधानमंत्री पीएम मोदी की ओर से किए गए ऐलान के तहत राजस्थान में पाँच लाख घरों की छत पर सोलर पैनल लगाया जाएगा। इससे इन परिवारों को हर महीने तीन सौ यूनिट फ्री में बिजली मिल सकेगी। तो राजस्थान के अंदर राजस्थान के निवासियों को हर महीने तीन सौ यूनिट फ्री में बिजली दी जाने की घोषणा भी इस अंतरिम बजट में diyakumari ने की है। और प्रधानमंत्री ने जो घोषणा की थी उसके आधार पर राजस्थान के पाँच लाख घरों की छतों के ऊपर सोलर पैनल लगाया जाएगा और इसके माध्यम से, इस सोलर पैनल योजना के माध्यम से राजस्थान के निवासियों को तीन सौ यूनिट फ्री में बिजली हर महीने दी जाएगी, जो कि बहुत ही अच्छी योजना राजस्थान के निवासियों के लिए आई है। तो राजस्थान के अंदर भजनलाल सरकार का जो पहला अंतरिम बजट diyakumari के द्वारा पेश किया गया, जो कि एक लोकसभा के चुनाव के पहले का बजट है, जिसमें महिलाओं, किसानों और युवाओं के लिए, कॉलेज स्टूडेंट्स के लिए पानी से संबंधित जो समस्याएँ थी अर्थात प्रावधान थे, उनके बारे में हमने इस वीडियो में चर्चा की है।
बजट 2024 से संबंधित जो चर्चा हमने की है, इसे देख करके आपको कैसा क्या अनुभव हुआ, वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करके अवश्य बताएँ। और बजट से संबंधित कोई भी जानकारी यदि आपको चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, उससे संबंधित पूरी जानकारी आपको दे दी जाएगी। PRAKASH SIR HINDI YouTube channel पर यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक अवश्य कर लें, क्योंकि इसी प्रकार की जानकारियां मैं लेकर के आता रहता हूं। वीडियो को टेलीग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक के माध्यम से अन्य लोगों तक आप शेयर जरूर कर दीजिए, ताकि बजट 2024 जो घोषित भजनलाल सरकार के द्वारा किया गया है, इसमें कौन-कौन सी किसानों, महिलाओं, युवाओं से संबंधित घोषणाएं की गई हैं, ऐलान किए गए हैं, उन सभी से संबंधित सभी को जानकारी हो सके। धन्यवाद।